नमस्कार दोस्तों, आज छठवां एपिसोड है और नवरात्र का छठा दिन। आज के दिन हम बात करेंगे कि कैसे bharat में असुरों से आदिवासियों को समीकृत करने की कोशिश की जा रही है। इस पश्चिमी चाल में bharat के दलितों और आदिवासियों का अपमान भी है, क्योंकि गरीबों और वनवासी समाज में ऐसी लिंगाधारित शक्तिहीनताएँ नहीं हैं जैसे कि असुरों में मिलती हैं। जैसे शुंभ जैसे असुर हैं, वो भारी सेक्सिस्ट हैं। शुंभ बोलता है, स्त्रियों के नेत्र ही प्राण हैं, भौहें ही धनुष का काम देती हैं, हाव भाव उनके शस्त्र हैं। आपको लगता है कि ये कैकेयी, दुर्गावती, लक्ष्मीबाई तो बेकार ही पैदा हुई। शुंभ कहता है कि अपने अंगों को चंदन आदि से सजाना ही उद्योग है, सो ये इंदिरा नूई आदि महिला उद्यमी भी बेकारी जन्मी। वो कहता है कि मनोरथ ही रथ का काम करता है। रामचरितमानस में सौरज धीरज तेहि रथ चाका, सत्यशील दृढ़ ध्वजा पताका वाले प्रसंग से इसकी कभी तुलना कीजिए कि इनका रथ क्या है और उसका रथ क्या है। फिर वो बोलता है कि धीरे धीरे मधुर वचन बोलना ही भेरी ध्वनि है, स्त्रियां इसके अतिरिक्त अन्य अस्त्र हाथ में लें, यह उनके लिए केवल विडंबना ही है। ये विचार हैं शुंभ के। तो आप समझ सकते हैं कि लेफ्ट लिबरल्स दुर्गा वाहिनियों के इतने विरोध में क्यों हैं। वो कहता है कि प्रिय, लज्जा ही तुम्हारा भूषण है। धनुष खींचते समय स्त्री अपने स्तनों को छुपाने में कैसे सफलता पा सकती है? कहाँ धीरे धीरे पृथ्वी पर पैर रखना और कहाँ गदा लेकर दौड़ना। वर वर्णिनी, तुम वीणा न बजाकर शंख ध्वनि कर रही हो। ये सभी कर्म तुम्हारे रूप और यौवन के विरुद्ध, ये विचार हैं। और महिषासुर तो एक का एक मंत्री है दुर्धर्ष, वो तो देवी की युद्ध मुद्रा को वक्रोक्ति मानता है। रसे भी सुने, वो ये कहता है कि स्वाभिमानी स्त्रियों के यही तो हाव भाव हैं, उनके इस अभिप्राय को रसज्ञ पुरुष भली भांति समझ लेते हैं। यह तो उस कामिनी की वक्रोक्ति मात्र है। ऐसी युवती अपने प्रियतम पति के लिए सदा लालायित रहती है। कोई काम शास्त्र का पारगामी पुरुष ही उसके अभिप्राय को समझ सकता है। उसने आपके प्रति ये जो कहा है कि तुम्हें मोर्चे पर बाणों से बीन दूंगी, इस कारण को जानने वाले विशिष्ट पुरुष इसके सारगर्भित वचन पर विचार करें। अपने यौवन का अभिमान रखने वाली स्त्रियों के बाण उनके कटाक्ष ही हैं, यह बात जगत प्रसिद्ध है। उसके व्यंग्य वचन पुष्पांजलि जैसे प्रतीत होते हुए भी दूसरे प्रकार के बाण का काम करते हैं। राजन, उसके ऐसे बाण चलाने पर आप में कौन सी ऐसी शक्ति है जो उसका सामना कर सके? उससे तो आप परास्त हो ही जाएंगे। उसने जो ये कहा है कि मूर्ख मैं तुम्हें देखते ही बाणों से मार डालूंगी, उसका अभिप्राय भी कुछ और ही है, पर उसके अनभिज्ञ उसके इस भाव को नहीं समझ पाते। वो तो ये कह रही है कि रण रूपी शैया पर तुम्हारा स्वामी मुझसे परास्त हो जाएगा। उसका यह एक कथन विपरीत रति के अभिप्राय से हुआ है, यूं समझना चाहिए। उसने जो ये कहा है कि तुम्हारे स्वामी के प्राण हल दूंगी, वह भी ठीक ही है राजन, क्योंकि वीर्य को ही प्राण कहते हैं।
इस विशेष व्यंगोक्ति से वह सुंदरी आपको पति चुन रही है। रसशास्त्र के पारगामी विद्वान पुरुष विचार पूर्वक इस कथन के अभिप्राय को समझ लें। महाराज, इस रहस्य को जानकर आपको भी रसयुक्त व्यवहार करना चाहिए। अब आप क्या कहेंगे इन सारी बातों को कि सावन के अंधे को हरा ही हरा सूझता है। सोचो तो राक्षसों के ये विचार जो हैं आधुनिक युग में किससे सबसे ज्यादा अपील किए होंगे? अनुमान लगाइए आप। मैं बोलता हूं वेंडी डोनिगर, आपने भी यही अनुमान लगाया था। वो कहती हैं, confrontation between the two represents an erotic relationship and sexual union between the goddess and the demon Mahishas. उनके अनुसार the evidence is how the gods bedeck the goddess with various ornaments and empower her with various weapons and energies as if they are sending her on a bridal sexual escapade. ये व्याख्या है वेंडी डोनिगर की और राक्षसी सोच की ये परिणति है, ये कहा जा सकता है, क्योंकि जैसे मैंने अभी बताया कि राक्षस भी ऐसे ही कह रहे थे और वो भी यही कह रही हैं कि battle between the two by implication was a sexual union. The goddess Chandi riding astride on the demon and her erect sword are symbolic of her sexual supremacy. इस तरह से व्याख्या करते हैं तब जबकि महिषासुर से लड़ने के लिए देवी समक्ष प्रस्तुत हैं। इन वेंडी की रक्षा में ए के भट्टाचार्य जो हैं वो भी सामने वैसे ही आते हैं जैसे कि दुर्धर्ष और दूसरे राक्षस जो हैं वो इन महिषासुरों की रक्षा के लिए या शुंभ निशुंभ की रक्षा के लिए आते हैं। और वो बिजनेस स्टैंडर्ड में 14 फरवरी 2014 को what they don't want us to read नामक एक लेख लिखते हैं और उसमें कहते हैं the story of Durga and Mahishasura is as well known as the one of Kali standing on Shiva. Many Hindus, whether they belong to the right or the left, are ignorant of what those deities stood for. Doniger explains the background and significance of those postures in a way that it enhances our understanding of the Hindu religions.
यार Ajay, look at your dad.
hmm?
हम इस उम्र में ऐसे रहेंगे क्या?
बिल्कुल रहेंगे, अगर पापा जैसी सही प्लानिंग की तो।
जैसे कि?
मेरे पापा ने इन्वेस्ट किया एलआईसी के जीवन अक्षय में, जो दे रहा है इमीडिएट और guaranteed annuity at regular intervals जिंदगी भर के लिए।
वाह, पर हमें तो इस एज तक वेट करना पड़ेगा ना।
बिल्कुल नहीं, हमने तो अभी इन्वेस्ट किया है एलआईसी के न्यू जीवन शांति में, जो हमें देगा डिफर्ड एन्युटी, मतलब कुछ साल बाद से रेगुलर इनकम।
आई सी।
अ, अ, L I C.
L I C के एन्युटी प्लान दे एन्युटी ऑप्शंस और नियमित इनकम पाने में फ्लेक्सिबिलिटी भी। एल आई सी हर पल आपके साथ।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.